जै श्री राम, जै कामतानात की, मैं अर्चन नितिन उपाद्याए, राश्टी प्रभारी, जै बजरंग सेना। जैसा कि आप सभी को पता है, कुछ दिन पहले बांगला देश में हिंसा हुई, जिसमें हिंदू भाई बहनों के परिवार जलाये गए, मारा गया, जलाया गया, हमारे मंदिरों को तोड़ा गया, हमारे भारत देश में जगा जगा पर इस हिंसा का विरोध किया गया, जिसमें जय बजरंग सेना द्वारा चित्रकूट धाम कामदगीर पीठम के पीठा दिश्वर पूजी संत डॉक्टर श्री मदन गुपालदाश जी महराज जो की जय बजरंग सेना के संडख्षक है इनके द्वारा चित्रकूट धाम में एक जन आकरोश यात्रा निकाली गई और भारत सरकार से मांग की गई कि हमारे हिंदूों को सुरक्षा दी जाए हमारे देश में आज भी कुछ मुसल्मान ऐसे हैं जो रहते हैं हमारे देश में खाते हैं भारत में और आज भी उनकी मांसिक्ता लडाई जगडे जिहाद धर्म की हानी करना सनातन धर्म को मिटाने की सोचते हैं चित्रकूट धाम में कुछ ऐसे जिहादी तत्व के मुस्लिम पनप रहे हैं जो की उस धाम में रहकर चोरी चुपके मास का और अंडा बनाते हैं और बेचते हैं हमारे सनरक्षक पूजी महराज जी ने उनको मना करना चाहा हमारा संगठन जय बजरंग सेना इसका विरोध करता है और हमारे महराज जी ने उनको मना किया तो उन्होंने मिटिंग बुलाई सभी मुसल्मानों ने मिलकर जो ये गलत काम करते हैं हमारे धर्म को बददाम करने के लिए, हमारा धर्म को दूशित करने के लिए जो चोरी चुपके ये काम करते हैं उन्होंने मिटिंग बुला कर हमारे पूजे महराज जी को धमकी दी, जान से मानने की धमकी दी और कामतगीर पीठ की परिक्रमा करने के लिए रोका, हमारे महराज जी के साथ उन्होंने अभद्रता की उन्हों उल्टी सीधी गाली दी और उनको परिक्रमा करने के लिए रोका तो मैं पुलिस अधिक्षक जी से बात की इस विशा में लेकर कि मैं इस संगठन की प्रभारी हूँ और हमारे संदक्षक जी के लिए इस तरह की वहाँ पर योजना चल रही है और उन्हें धमकी दी जा रही है तो उन्होंने कहा मद्य प्रदेश पुलिस अधिक्षक जी से बात की उन्होंने भी पल्ला जाल लिया तो आज चित्रकूट की सुरक्षक किस राज्य के हाथ में है मद्य प्रदेश के या उत्तर प्रदेश के क्योंकि अभी तो ये पुलिस और ये सब सो रहे हैं साशन प्रस जब कोई बड़ी घटना हो जाएगी जब किसी की जान चली जाएगी तब ये जागेंगे और हमारे पुझे महराद जी जो कि धर्म के रक्षक हैं और वहां के पीठा धीश्वर हैं कामत गिर पीठम के उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी किसकी है आज उन्हें जान से माने की धमकी दी जा रही है उन्हें परिक्रमा करने के लिए रोका जा रहा है कल को ये आगे बढ़ कर हम लोगों को वहां नहीं आने देंगे तो ये किसकी जिम्मेदारी है कि इसे रोका जाए और ये जो जिहादी मानसिक्ता के लोग हैं जो हमारे धर्म को मेस्ट करने के लिए दिन राद घूमते हैं इनके उपर एक्शन कब लिया जाएगा तो मैं प्रातना करती हूं और मांग करती हूं कि आप क्रपया करके इस मामले को संग्यान मिले और जल्द से जल्द ऐसे जिहादी मान सिक्ता के लोगों को कारवाई की जाए इनके उपर और हमारे महराज जी को सुरक्षा दी जाए जय श्री राम उनको जान से माने की धंकी दी जा रही है क्योंकि उन्होंने चित्रकूट में परिक्वा मार्ग पर एक जन आक्वोस यात्रा निकाली थी जो कि बंगलादेशी में हिर्दूों के साथ हो रहे अत्याचार को ले के था उनके साथ जो सोसर हो रहा त्याचार हो रहा उनको जमीने चीनी जा रही उनके भवन जला जा रहा है उनकी बहन बेटियों के साथ जो बिवचार हो रहा है उसको ले करके जन अक्वोस याता एक निकाली गई थी उसको ले करके मत्डाक्टर मदन गोपाल जी को जान से म यह मद्य प्रदेश का मामला नहीं है इन दसा में उनकी सुरच्छा कौन करेगा यह सरकार को तय करना है वहां के प्रसासन को तय करना है यह ऐसा नहीं होता है तुझ्जे बजन से ना बहुत जल्ड इस पे कठोर से कठोर कारवाई करेगी और वह अन्डोलन के लिए बाद को एक ज्यापन भी दिया जाएगा मानीं वहां के दिलादिकारी को वहां के सत्पी को कि इस पे कठोर से कठोर कारवाई करें और को तत्कास रुच्छा पे उस्ता मोहिया करें यह ऐसा नहीं होता है तो जय बजन से ना अंदोलन के लिए बात होगी